हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका national defence career academy Jaipur के अंदर। देखिए दोस्तों, हमारी ये चौथी क्लास है, फोर्थ क्लास है, और इस क्लास के अंदर हम नाउन की चर्चा कर रहे हैं। और देखिए दोस्तों, यदि हमारे एग्ज़ाम्स की दृष्टि से हम देखें तो नाउन का एक बहुत ही अहम रोल है, और इसके बिना हम जो एरर पार्ट है उसको सॉल्यूशन नहीं कर सकते, क्योंकि जो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट होता है वो इसी के अंदर होता है। इसके अलावा हम बात करें नाउन का, जो नाउन के अलावा भी हम बात करें तो parts of speech is the backbone of English. If you want to pass the S S C, N D A, C D S, है ना, ये एयरफोर्स जो भी है, ठीक है ना, जिसमें इंग्लिश सिलेबस में होता है और वहाँ पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उनको यदि हमें कवर करना है तो यहाँ से hundred and one percent question पूछे जाते हैं। उसी की मैं आज आपके सामने क्लास लेके आया हूँ। पिछली क्लासेज भी मैंने की है, बहुत सारी क्लासेज इसके अंदर की है, ठीक है। तो उसी के आगे हम आगे का जो पार्ट है वो लेके आया हूँ। देखिए, नाउन के पार्ट हमने पढ़ लिए थे, how many types of noun, ठीक है, प्रॉपर, कॉमन, जो भी एब्स्ट्रैक्ट, कलेक्टिव, है ना, ये सारी चीज़ें मैंने बता दी थी। इसके अलावा हमने इसको कैटेगराइज किया कि काउंटेबल नाउन, अनकाउंटेबल का नाउन की बात की हमने। इसके बाद हमने आ, मतलब जेंडर के अकॉर्डिंग डिवाइडेड किया, तो फेमिनाइन, मैस्कुलिन, न्यूटर, ठीक है ना, ये सारे जो नाउन्स है हमने इसको डिवाइड कर लिया है। इसके बाद हम बात करें आगे, तो आज हम उसी लेवल में जो आगे का जो पार्ट है वो लेके आया हूँ, और वो है यूनिट, ठीक है, कि हम किसके साथ, है ना, क्या लगाते हैं। विंडो खोल दीजिए, विंडो, ठीक है। तो किसके साथ एस ई आई एस कब लगाते हैं, एस ई आई एस कब नहीं लगाते हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने लेके आया हूँ। तो मैंने बताया था आपको कि जो नॉन लिविंग थिंग्स होती है वहाँ पर हम ऑफ का यूज़ करते हैं, का के सेंस में, पोजीशन के सेंस में हम ऑफ का यूज़ करते हैं। बल्कि लिविंग जो होती है ना, लिविंग थिंग्स होती है, वहाँ पर हम क्या करेंगे, लिविंग के लिए क्या करेंगे, ठीक है ना, अपोस्ट्रोफ एस का यूज़ हम करते हैं, ठीक है ना। नॉन लिविंग के लिए हम इसका यूज़ नहीं करते हैं, इस चीज़ का हमें जानकारी होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं आगे, इसी के अंदर कुछ एग्जाम्पल्स मैंने आपके सामने पेश किए हैं, इन एग्जाम्पल्स को आप चेक कीजिएगा एक बार, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं।
चलो चेक करते हैं, एक बार देखिएगा। देखो, Radhika saw a six feet snake, example पहला ये है। She wasted three day, Mohan wasted three feet, hundred of books were was sold, lakhs of thousand of shirts is are manufactured. इसके अंदर हमें एरर पार्ट ढूंढना है, कौन सा एरर है, कौन सा मतलब सही है सेंटेंस, ये चीज़ हमें देखना है, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ के बारे में। आगे हम देखते हैं तो सब कुछ दिखाई दे रहा है आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर, है ना? हाँ चलो, अब यहाँ पर मैं आपको समझाने वाला हूँ। अब देखिए इनसे रिलेटेड कुछ रूल्स हैं, उन रूल्स की बात करेंगे हम, है ना। लेकिन सबसे पहले आपके सामने हम पहले क्वेश्चन फिर हम रूल्स बता रहा हूँ, मैं आपको रूल्स बताएंगे जिससे कि आपको, अ, जो आपकी जो भी क्यूरी है, जो भी आपके मन में डाउट है या किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं वो भी हमें पता चल जाएगा। देखिएगा कि Radhika saw a six feet snake, Radhika ने एक सिक्स फीट स्नेक देखा, ठीक है ना। यहाँ पर हमें यहाँ ये देखना है, यहाँ पर न्यूमरल है, ठीक है ना, इसके बाद फिट आया है और इसके बाद स्नेक नाउन आया है, ठीक है ना। तो हमें ये देखना है कि किस पे क्या लगाएंगे क्या नहीं लगाएंगे। क्या ये पूरा सेंटेंस सही है, थ्री डेज सही है या आ, क्या आएगा इसके साथ, वो चीज़ हमें देखनी है। यहाँ पर वेस्टेड थ्री फीट सही है क्या, है ना। यहाँ पर hundreds of books were was sold, ये सही है क्या, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम सामने आपके लेके आए हैं आज और उनकी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ हमने देखा राधिका सब्जेक्ट है, बिल्कुल सही है, सब्जेक्ट है। यहाँ ये सेकंड फॉर्म है सी की, ठीक है ना, वर्ब है। ये ए आर्टिकल है, ठीक है ना, ये क्या है, आर्टिकल है। इसके बाद हमने देखा सिक्स फीट स्नेक, यहाँ पर एरर पार्ट हमें लग रहा है, तो क्या है ये, कैसे हुआ, कैसे क्या हुआ, क्या सही होगा, सारी चीज़ें हम देखेंगे आगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो फिट लिखा गया है, ठीक है ना, वो रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि ये प्लूरल है, बल्कि हमें क्या करना है, फुट करना है, ठीक है ना, यानी इसका सिंगुलर फॉर्म लिखना है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें कैसे क्या है, ये सारे रूल्स मैं आपको बताऊंगा अभी। यहाँ पर थ्री है, है ना, प्लूरल है, it means यहाँ पर इस डे, केवल डे नहीं आएगा, इसके साथ एस या एस का यूज होगा, डेज होगा, थ्री डेज, तब जाके ये सेंटेंस सही होगा। तो इसके रूल्स क्या है क्या नहीं है वो हम देखेंगे। यहाँ वही बात है, यहाँ ये प्लूरल है, ठीक है ना, यहाँ ये प्लूरल है, बट यहाँ पर फिट आएगा नहीं आएगा ये भी हम देखेंगे। इसके बाद देखिए hundred of books were was sold, देखिए यहाँ लिखा हुआ है बुक्स प्लूरल है, यहाँ ऑफ लगा गया है। इसका मतलब यदि ऑफ के ऑफ से जुड़े हुए हैं, एक न्यूमरल है या नाउन है, ठीक है ना, यदि ये प्लूरल है तो ये भी प्लूरल ही होगा, तो हंड्रेड है तो हंड्रेड्स हो जाएगा, ठीक है ना, इसके साथ एस या एस लग जाएगा। लेकिन अकेले में इसके साथ एस या एस नहीं लगता, वो सारे रूल्स हम देखेंगे। Lakhs of thousand of shirts, बहुत सारे जो शर्ट्स है ना, अब देखिए ये प्लूरल हो गया तो इसके साथ आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब है वो भी क्या होगी, प्लूरल ही होगी। इसके बाद देखिए lakhs of thousands of shirts is are manufactured. अब यहाँ हमें पता चला लैक्स, यहाँ प्लूरल सेंस एस लगा हुआ है इसके साथ, यहाँ ऑफ दिया गया है, यहाँ थाउजेंड आ गया, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ ऑफ लगा गया है, यहाँ नाउन आया है, it mean इसके साथ भी नाउन के साथ भी एस है, इसके साथ भी एस है, यहाँ इस थाउजेंड के साथ भी एस आएगा क्या, ठीक है ना। अभी आपको मैं कुछ नहीं बता रहा, केवल ये बता रहा हूँ इसके साथ एस लगेगा, ठीक है। लेकिन अब हमें ये जानना है, एक रूल यहाँ पर एक और बन के आता है, वो रूल क्या है देखिएगा दोस्तों कि जो भी है ना असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग का मतलब और डिसेंडिंग का मतलब, ठीक है, असेंडिंग का मतलब बढ़ता हुआ, डिसेंडिंग का मतलब घटता हुआ क्रम। तो हमें ये देखना है यहाँ पर जो लिखेंगे ना वो क्या लिखेंगे हम, मतलब जो छोटी जो संख्या है ना वो लेके चलेंगे। तो थाउजेंड छोटा है और लाख क्या है, लैक्स क्या है, बड़ा है, थाउजेंड से बड़ा क्या है, लेख है, लैक्स है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या करेंगे, फर्स्ट नंबर पे ये आएगा thousand of lakhs, thousand, thousand of lakhs of shirts. अब देखिए प्लूरल हो गया तो क्या होगा, आर होगा, यानी thousands, thousands of lakhs of shirts are manufactured. तो इस प्रकार के कुछ रूल्स इन, इन सेंटेंसेस से रूल, इन, इनसे रिलेटेड जो रूल्स हैं वो रूल्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो ध्यान देंगे सभी बच्चे किस प्रकार से क्या कैसे सॉल्यूशन हम करते हैं इसका, वो रूल मैं आपको बताने वाला हूँ, है ना। इसके बाद देखिएगा मैं आपको रूल बता रहा हूँ, तो आप एक बार नोट कर लीजिएगा इसको। हेलो, तो देखिए अभी जो मैंने बताया कि हम किसके साथ कौन सी यूनिट के साथ कौन सा एस सी I S लगाते हैं या नहीं लगाते हैं, उस चीज़ को लेकर हम आपके सामने आए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हम बात करें तो आपके सामने डेफिनेट यूनिट है और इस डेफिनेट यूनिट के अंदर डेफिनेट यूनिट जो है उसके अंदर हम क्या करें, कौन सी कंडीशन में हम एस सी I S add करेंगे, कौन सी कंडीशन में एस सी I S होगा, कौन सी कंडीशन में हम सिंगुलर यूनिट यूज़ करेंगे, प्लूरल यूज़ करेंगे, ऑल are. देखिएगा यदि आपको न्यूमरल यहाँ पर दिखा हुआ होता है, है ना, संख्या होती है, उसके बाद यूनिट दिया गया होता है, ठीक है, और उसके बाद कोई नाउन या एडजेक्टिव होता है, तो यहाँ पर जो आने वाली जो यूनिट होगी ना वो सिंगुलर होगी। जो पहला एग्जाम्पल मैंने दिया था उसको आप चेक कर लेना एक बार, ठीक है, ध्यान रखना। इसके बाद देखिए यदि केवल न्यूमरल दिया गया है और यहाँ पर कोई यूनिट दी गई, अब यूनिट के अंदर रुपी हो सकता है, डॉलर हो सकता है, डे हो सकता है, ईयर हो सकता है और मंथ हो सकता है। न्यूमरल के बाद में यूनिट दिया गया हो तो इसके अंदर ये जो यूनिट है उसके साथ न्यूमरल हो, उसके बाद यूनिट हो, तो हम इनके साथ S E I S add कर सकते हैं, बल्कि इनके साथ S E I S add हम नहीं करेंगे। कौन सी कंडीशन में देखना दोस्तों, यहाँ पर हमें पता चला कि न्यूमरल था, नाउन था, सॉरी यूनिट था, और यहाँ पर नाउन या एडजेक्टिव था। यहाँ कुछ भी नाउन एडजेक्टिव नहीं है, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके साथ ऐसी, इनके साथ हंड्रेड थाउजेंड डजन फुट है ना स्कूल, इनके साथ एस आई एस ऐड नहीं करेंगे, अदरवाइज इनके साथ हम एस आई एस ऐड कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे मैंने लिखा Mohan demanded five thousand, Mohan demanded five thousand, Mohan demanded five thousand, है ना। मोहन डिमांडेड, यहाँ इधर से मोहन है, फाइव थाउजेंड है ना, जो भी है, जो यहाँ पर न्यूमरल लिखा गया है, ये यूनिट है, ठीक है। अब देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर इसके बाद सेंटेंस एंड हो गया। फाइव तो प्लूरल था, बट इसके साथ क्या हम एस ई एस लगाएंगे? नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि ये हमारा रूल कह रहा है कि न्यूमरल हो और यूनिट के अंदर hundred thousand dozen foot score हो, तो हम क्या करेंगे, एस ई एस नहीं लगाएंगे, है ना। और यदि ऐसा हो जैसे फाइव डॉलर्स होता तो हम कर देते हैं ना, फाइव डेज होता है तो कर देते, फाइव ईयर्स कर देते, फाइव मंथ्स कर देते, ऑल आर, ठीक है ना। बट इनके साथ हम एस आई एस ऐड, जैसे फाइव थाउजेंड्स है ना, फाइव हंड्रेड्स, ऐसा कुछ नहीं होगा ना, फाइव स्कोर्स, फाइव फुट्स, ऐसा कुछ नहीं होगा। इस चीज़ को लेकर आपको जानकारी होनी चाहिए। तो ये जानकारी मैंने आपको दी है, ठीक है। ये डेफिनेट यूनिट थी, इसकी हमने बात की। अब बात करते हैं इनडेफिनेट यूनिट की। किसकी बात करते हैं? ये उतार लेना इसको ना, स्क्रीनशॉट ले लेना आप। अब इंडेफिनेट यूनिट की हम बात करें तो देखो इंडेफिनेट यूनिट में क्या होता है। इंडेफिनेट यूनिट की कहानी भी कुछ ऐसी ही है, थोड़ा सा इसके अंदर डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है वो चीज़ हम चेक कर लेते हैं एक बार, है ना। आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि ऐसा कुछ होता है तो हम क्या करेंगे। अब देखो, यदि कोई यूनिट दिया गया है इंडेफिनेट यूनिट के अंदर, इंडेफिनेट जो यूनिट होती है उसकी हम बात करें तो क्या होता है उसका रूल देखिएगा। इंडेफिनेट यूनिट के अंदर पहला जो है वो चीज़ करते हैं। पहली जो है वो देखिए, यूनिट दिया गया है आपको और ऑफ दिया गया है, यूनिट दिया गया है और ऑफ दिया गया है, और उसके बाद कोई नाउन आ रहा है। क्या आ रहा है? कोई नाउन आ रहा है। क्या आ रहा है? कोई नाउन आ रहा है। सुनना ध्यान से, यूनिट दिया गया है, ऑफ दिया गया है, कोई नाउन आ रहा है यहाँ पर, है ना। तो देखिएगा यहाँ यूनिट जो है वो यदि प्लूरल है, यूनिट यदि प्लूरल है तो इस ऑफ के बाद वाला जो नाउन होगा वो भी क्या होगा, प्लूरल होगा। और इसके बाद जो आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब है, इसके बाद जो आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब है वो भी क्या होगी, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब होगी। इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना है, है ना। दूसरी बात, अरेंजमेंट जो होगा इसका वो असेंडिंग ऑर्डर में होगा, असेंडिंग ऑर्डर में होगा, यानी स्मॉल टू बिग होगा। क्या होगा? स्मॉल टू बिग होगा।
यानी छोटे से बड़ा। जो अभी एग्जाम्पल दिया था मैंने इसमें कि जैसे मान लो पहले लिखा हमने थाउजेंड लिखेंगे, है ना, थाउजेंड लिखेंगे या पहले हंड्रेड लिखेंगे, है ना, फिर थाउजेंड लिखेंगे, इसके बाद लैक्स होगा। इस प्रकार से ना ये होगा, स्मॉल टू बिग होगा। ध्यान रखना कभी भी अरेंजमेंट की प्रॉब्लम भी आ सकती है। सुना ध्यान से कि यहाँ पर कोई यूनिट दी गई है और वो यूनिट यदि प्लूरल है और यहाँ पर ऑफ दिया गया है तो आने वाला जो नाउन भी होगा वो प्लूरल होगा और इसके साथ जो आने वाली हेल्पिंग वर्ब है वो भी प्लूरल होगी। इसके बाद स्मॉल टू बिग इसका ऑर्डर होगा, जो मैंने अभी अभी एग्जाम्पल भी दिया था आपको, उस एग्जाम्पल को चेक करना एक बार, सब कुछ समझ में आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद देखिए, इसके बाद देखिए, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा वो देखिएगा एक बार, है ना। इंडेफिनिट यूनिट के अंदर ये जो पहली जो रूल था वो मैंने बताया आपको कि इस रूल के अंदर क्या होगा क्या नहीं होगा, वो सारी चीज़ें हम लेके चलते हैं। स्मॉल टू बिग होगा, ठीक है। अब देखिए कई बार क्या होता है, है ना, ए हैंडफुल ग्लास, हैंडफुल, है ना, हैंडफुल या कुछ यूनिट के लिए, ग्रुप ऑफ यूनिट के लिए बताने के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो वो चीज़ हमें देखना होगा कि कौन से कहाँ पर। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ हम बात कर रहे थे हैंड, है ना, और ग्लास, बाउल, जग और फुल। देखिए यानी हैंड, ग्लास, बाउल और जग के साथ हम फुल वर्ड का यूज कर सकते हैं और इसके साथ हम एस का यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे है ना, हैंडफुल्स, हैंडफुल, ठीक है ना, हैंडफुल्स, ग्लासफुल्स, ठीक है, ऐसा कुछ हम यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके बाद हम देखते हैं आगे फ्रैक्शन की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? फ्रैक्शन की बात करते हैं। फ्रैक्शन के अंदर क्या होता है, आपने सुना होगा फ्रैक्शन मैथ का पार्ट है, ज़्यादा मुझे कुछ आता नहीं है, लेकिन यदि हम बात करें न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर की, तो देखिएगा ये न्यूमिने डिनोमिनेटर होता है, वो टोटल पार्ट होता है, है ना, और जो इस डिनोमिनेटर का जो न्यूमिनेटर है वो इसका कुछ हिस्सा होता है, ठीक है ना, वो इसका पार्ट होता है, इसका हिस्सा होता है। तो हम बात करते हैं टोटल का कुछ पार्ट होता है उसको न्यूमिनेटर बोलते हैं, है ना। और इसके अलावा हम बात करें तो देखिए कुछ हमारे पास यूनिट्स लिखी हुई है, कुछ यूनिट्स लिखी हुई है, और उन उन यूनिट्स को हम लेके चलेंगे और इस यूनिट के अंदर क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होता है वो चीज़ हम लेके चल रहे हैं। तो देखो बच्चों, यहाँ हमारे सामने लिखा गया है वन थर्ड, क्या लिखा हुआ है? वन थर्ड, ठीक है ना, वन थर्ड लिखा गया है। अब देखिए वन थर्ड को हम वन थर्ड बोले या वन थर्ड के साथ एस या ई एस का यूज भी कर सकते हैं क्या, ऐसा कुछ है क्या हमारे नियम में? तो देखिएगा दोस्तों, यदि न्यूमिनेटर वन आता है, न्यूमिनेटर वन आता है तो वहाँ पर हम इसके साथ एस या ई एस का यूज नहीं करते थर्ड के साथ, बल्कि न्यूमिनेटर यदि ज़्यादा आता है तो हम एस का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वन थर्ड ही सही होगा, लेकिन इसके साथ आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब होगी वो भी क्या होगी, सिंगुलर ही होगी, वो भी क्या होगी, सिंगुलर ही होगी। तो वन थर्ड होगा ना कि वन थर्ड होगा, ठीक है बच्चों। इसके बाद देखिएगा प्रॉपर फ्रैक्शन की बात करें तो देखिएगा प्रॉपर फ्रैक्शन में क्या होता है, यहाँ पर लिखा गया टू थर्ड, यानी अब जो न्यूमिनेटर है वो वन से कहीं ज़्यादा है, एक ज़्यादा है वन से, इट मीन्स वन तो नहीं है। यदि वन आता तो हम इसके साथ एस ई एस ऐड नहीं करते, बल्कि टू थर्ड यहाँ पर है तो यहाँ पर टू लिखा गया है, तो यहाँ पर थर्ड लिखा गया है, इट मीन्स ये नहीं होगा, इसका ये होगा टू थर्ड्स होगा, ठीक है। और इसके साथ आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब होगी वो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब होगी। क्या होगी? प्लूरल हेल्पिंग वर्ब होगी। क्या होगी? प्लूरल हेल्पिंग वर्ब होगी। इस चीज़ को हमें ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना है। इसके बाद हम बात करें, देखिएगा यहाँ हम जो न्यूमिनेटर है वो डिनोमीटर से कहीं ज़्यादा है, है ना। न्यूमिनेटर है वो डिनोमीटर से कहीं ज़्यादा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, वही फाइव थर्ड नहीं बोलेंगे, इसको हम फाइव थर्ड्स ही बोलेंगे। और इसके साथ आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब होगी वो भी प्लूरल होगी। तो इस प्रकार से हमारे सामने ये कुछ फ्रैक्शंस है, उन फ्रैक्शंस की हमने बात की। तो ये फ्रैक्शंस आप देख सकते हो, है ना, कि इनका यूजेज कहाँ कहाँ होता है, और एग्जाम में भी आपको ध्यान में रखना है। यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके अलावा अब, अब हम बात कर रहे हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन की। किसकी बात करेंगे? मिक्स फ्रैक्शन की बात करेंगे कि मिक्स फ्रैक्शन के अंदर होता क्या है ना। जैसे मान लो मिक्स फ्रैक्शन, देखिए इसका मिक्स फ्रैक्शन हम कर सकते हैं, तो देखिए क्या होगा, है ना। ये हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी इसी के अंदर पढ़ रहे हैं, ध्यान रखना। नाउन और जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है इसी का हिस्सा है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, है ना, इसी का पार्ट है, है ना, ध्यान रखना। कभी भी कोई इससे अलग नहीं है, बना दिया गया हालांकि, लेकिन पार्ट इसी का है ये, है ना। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। ये फुल लगाएंगे इसके साथ, एस सी आई एस का यूज़ कर सकते हैं हम, ये भी हमें ध्यान में रखना है, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर हम मिक्स फ्रैक्शन की बात करते हैं। मिक्स फ्रैक्शन जानते हो आप क्या होता है? जिसको, जिसके हम, अ, मतलब जिसके फ्रैक्स, अ, टुकड़े कर सकते हैं उसको मिक्स फ्रैक्शन यूज़ करते हैं, ठीक है ना। वहाँ पर हम मिक्स फ्रैक्शन लगाएंगे। अब देखिएगा सबसे पहले मिक्स फ्रैक्शन जैसे लिखा गया था अभी फाइव थर्ड लिखा गया था, है ना। अब ये यहाँ पर ये तो प्रॉपर फ्रैक्शन है, लेकिन मिक्स फ्रैक्शन की बात करें तो इसमें हमने डिवाइड किया एक बार, ठीक है ना, तो हो गया एक, है ना। तो क्या होगा इसके साथ हम बात करें तो, है ना, वन, इसके बाद हम बात करें टू थर्ड, ठीक है, ये होगा। तो ये होगा इसका जो मिक्स फ्रैक्शन होगा वो ये होगा। तो बताइए इसको वन एंड टू थर्ड बोलेंगे, इसको वन बोलेंगे, है ना, वन एंड टू थर्ड, दो ऑप्शन है हमारे पास, वन एंड टू थर्ड्स, बताइए क्या बोला जाएगा? ये हमें ध्यान में रखना है। मिक्स फ्रैक्शन में क्या होता है, क्या बोला जाएगा, है ना। यहाँ पर भी देखिएगा वही कंडीशन हमारे सामने फॉलो हो रही है, तो यहाँ पर ना कि टू थर्ड आएगा, टू थर्ड्स ही आएगा, और इसके बाद जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब आएगी। कैसी हेल्पिंग वर्ब आएगी? प्लूरल हेल्पिंग वर्ब आएगी। इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना है, ठीक है दोस्तों, ये आपको पता होना चाहिए, है ना। ये चीज़ आपको साम-, आपके सामने मैंने लिख दी है। अब इसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने पेश करता हूँ, देखिएगा, ये लिख लिया आपने। इसके बाद मैं बात करता हूँ एक आपके सामने एक छोटा सा पार्ट और रह गया इसका फ्रैक्शन का, वो हम देख लेते हैं, है ना। मैं आपको इसके साथ क्या बता रहा हूँ पता है आपको? मैं आपको बता रहा हूँ सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी क्या यूज होगा क्या नहीं होगा, इसकी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। इसके साथ साथ तो आपको ध्यान में रखना है कि कौन सी जगह पे क्या यूज होगा, ठीक है ना। अब एक फॉर्मूला आपके सामने है, अवध से पुरी, है ना, A W D, A W D H S P. अब देखिए ये क्या है, है ना। ए यानी अमाउंट, ए यानी अमाउंट, ए यानी अमाउंट होता है, ए यानी क्या होता है, अमाउंट होता है। डब्ल्यू यानी वेट, है ना, डब्ल्यू यानी वेट हो गया, ठीक है। इसके बाद बात करें डी यानी डिस्टेंस, डी यानी डिस्टेंस होगा, और एच यानी हाइट, ठीक है ना, और एस यानी स्पीड, एस यानी स्पीड, और पी यानी period of time, period of time, है ना। ये यदि आपको मिलता है, अमाउंट मिलता है, वेट मिलता है, डिस्टेंस मिलता है, है ना, और हाइट मिलता है, है ना। और यदि ये यूनाइटेड सेंस में जवाब दे रहे हैं, यूनाइटेड सेंस का मतलब संगठित होकर, और इसका होता है डिवाइडेड सेंस में, डिवाइडेड सेंस में यदि बात कर रहे हैं, यदि यूनाइटेड सेंस का मतलब एक की बात कर, मतलब बिल्कुल इकट्ठे होकर या एक, एक किसी ग्रुप की बात कर रहे हैं तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज होगी, है ना। और यदि डिवाइडेड सेंस में बात कर रहे हैं तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब क्या यूज किया जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात को कि अवध से पुरी, है ना, अवध से पुरी, इसका मतलब अवध, अवधपुरी भी बोल दो, चाहे अवध से पुरी बोलोगे तो और भी सही रहेगा, है ना। तो यहाँ पर A W D H S P यानी अमाउंट, वेट, डिस्टेंस, हाइट और स्पीड और प-, अ, पीरियड ऑफ टाइम आपको नज़र आता है। और यूनाइटेड सेंस में उसका सेंस यूनाइटेड है और डिवाइडेड है तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब और, अ, यूनाइटेड है तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज हम करेंगे। एक बार देख लीजिएगा, है ना, अभी देखेंगे।
देखो बात करें आगे, देखिए आगे क्या होगा इसके अंदर वो भी चेक कर लेते हैं एक बार। यूनाइटेड सेंस या डिवाइडेड सेंस जो भी है वो चीज़ हम देखते हैं। बताओ क्या होगा, बताओ। चलो इसके बाद देखिएगा, हमने बात की ten thousand rupees is are in my pocket. अब देखिएगा यहाँ पर डिवाइडेड सेंस और यूनाइटेड सेंस की हम बात करें, यहाँ पर थाउजेंड लिखा गया है, it means ये क्या है, है ना, अमाउंट है, टेन थाउजेंड अमाउंट है। और अमाउंट की हम बात करें तो ये जो पूरा अमाउंट है टेन थाउजेंड रुपीज़, अब देखिए ये डिवाइडेड सेंस में है या यूनाइटेड सेंस में, डिपेंड करता है आगे इसके। अब ये बोल रहा है कि ten thousand rupees are in my pocket, देखिए मेरे पॉकेट में है, it means ये यूनाइटेड सेंस में है, किसमें, यूनाइटेड सेंस में है। लेकिन मैं बोलूँ इन माई पॉकेट्स, एक पॉकेट में है तो यूनाइटेड सेंस है, यानी केवल पॉकेट की बात करता है तो, अ, इज आएगा, और केवल बहुत सारे पॉकेट्स हैं उसके, उसकी बात करता है तो क्या होगा, आर होगा। इसका मतलब हमें समझ में आया कि यूनाइटेड सेंस के अंदर, यूनाइटेड सेंस के अंदर सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं और डिवाइडेड सेंस के अंदर हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं। इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना है, है ना, ध्यान रखना इस चीज़ का। इसके बाद देखिए five meals is are covered on foot and by car. देखिए फुट से क्या होता है, है ना, ये क्या करता है, फुट क्या करता है, यूनाइटेड सेंस को बताता है, सॉरी, अ, डिवाइडेड सेंस को बताता है, और बाई कार है ना वो क्या कर रहा है, एक यूनाइटेड सेंस को बता रहा है ना। तो बताइए यहाँ पर इज लगाएंगे या आर लगाएंगे, इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। बताइए दोस्तों, इज आएगा या आर आएगा। देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे फुट की तो इज आ जाएगा, और बाई कार की बात करेंगे तो क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा, है ना। तो आपके सामने ये था। इसके बाद हम बात करते हैं कुछ थोड़ा सा और इसके साथ कुछ एक्स्ट्रा जो इसकी वोकेब है उसकी हम बात करते हैं, है ना। नाउन की जो वोकेब है उसकी हम बात करते हैं कि कहाँ पर किसका, कहाँ पर किसका यूज़ होता है, किसका नहीं होता है। ये तो हमारे कुछ रूल्स के ऊपर डिपेंड था। इसके अलावा इसकी कुछ वोकेब होती है, उस वोकेब को अभी हम सॉल्यूशन करेंगे कि उस वोकेब को कैसे हम लिखें, कैसे क्या है, सारी चीज़ें हमारे सामने है। देखिएगा जो पहली, अ, जो पार्ट है हमारा वो ये है नाउन।
देखिए नाउन की वोकेब के अंदर हम बात करें तो देखिएगा कुछ नाउन्स अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं, ठीक है ना, कुछ अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं, कुछ अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं, ठीक है ना, कुछ ऐसे नाउन जो अनकाउंटेबल होते हैं, अनकाउंटेबल नाउन होते हैं। कैसे होते हैं? अनकाउंटेबल नाउन होते हैं, लेकिन जब उनके साथ एस या ई एस ऐड करते हैं, जब उनके साथ एस या ई एस ऐड करते हैं तो इनका जो बेसिक मीनिंग होता है वो चेंज हो जाता है। क्या हो जाता है? बेसिक मीनिंग चेंज हो जाता है। क्या हो जाता है? बेसिक मीनिंग चेंज होता है, हो जाता है, ठीक है ना। बेसिक मीनिंग क्या हो जाता है? चेंज हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ लिखवा रहा हूँ मैं, ध्यान रखना इनका कि अब देखिए वोकेब के अंदर है, नाउन की वोकेब हम पढ़ रहे हैं कि कहाँ कहाँ पर इनका वोकेब जो है वो देख लीजिएगा एक बार। अब देखिए कुछ लिखवा रहा हूँ मैं यहाँ पर, ध्यान देना, पेन और पेन्स, ठीक है। इसके बाद हम बात करें एडवाइस, है ना, और एडवाइजेस, ठीक है, एडवाइस, एडवाइजेस, आयरन, आयरन्स, है ना, आयरन, आयरन्स। इसके अलावा वर्क, वर्क्स, है ना, वर्क्स, वर्क्स और रेस्पेक्ट, रेस्पेक्ट्स। अब देखिए यहाँ पर हम देखिए, देखिए यहाँ जो पेन है इसका मनम, इसका मीनिंग क्या होता है? दर्द होता है। इसका मीनिंग क्या होता है? दर्द होता है, ठीक है ना, एक जिसको हम बोल सकते हैं। इसके बाद हम बात करें पेन्स का मतलब क्या होगा, यहाँ पर पेन्स का मीनिंग क्या होगा बताइए? स्ट्रगल होगा। क्या होगा? स्ट्रगल होगा, यानी ये अनकाउंटेबल है बट इसके साथ एस यूज करेंगे। एस हम कब यूज कर सकते हैं? जब इसका मीनिंग चेंज हो, दूसरे मीनिंग में इसका यूज किया जाता है, तब हम इसके साथ एस यूज कर सकते हैं। बट यहाँ पर पता चला पेन यहाँ अनकाउंटेबल था, लेकिन इसके साथ इसका मीनिंग ये होता है, एक के अर्थ में हम इसके साथ एस या एस नहीं लगा सकते, बट पेन, पेन के साथ यदि एस लगा देंगे तो इसका जो मीनिंग है वो चेंज हो जाएगा, और मीनिंग चेंज होकर क्या हो जाएगा, है ना, स्ट्रगल हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए ये एडवाइस क्या होती है? काउंसलिंग होती है ना, काउंसलिंग होती है, ठीक है। और ये एडवाइजेस क्या हो जाती है? इंफॉर्मेशन हो जाता है। क्या हो जाता है? इंफॉर्मेशन हो जाता है। तो ध्यान रखना कि इस एडवाइस का मीनिंग काउंसलिंग होगा, सलाह देना, है ना, और इस एडवाइजेस का मतलब क्या होगा? इंफॉर्मेशन होगा। क्या होगा? इंफॉर्मेशन होगा। इसके बाद देखिए यहाँ इस आयरन का मतलब मेटल होगा, आयरन का मीनिंग क्या होगा? मेटल होगा, और आयरन्स का मतलब क्या होता है? चेन्स हो जाता है। क्या हो जाता है? चेन्स हो जाता है। आयरन्स का मतलब क्या हो जाता है? चेन्स हो जाता है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना। और वर्क देखिए क्या होता है, वर्क यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ टास्क, उसको हम वर्क बोलते हैं, ड्यूरेशन ऑफ टास्क, है ना। और जो लिटरेरी वर्क होते हैं ना, साहित्यिक कार्य, उनको हम वर्क्स बोलते हैं। लिटरेरी जो वर्क्स होते हैं उनको भी हम वर्क बोलते हैं। लिटरेरी जो है ना, लिटरेरी राइटिंग बोल दो, या रिपेयर का मीनिंग भी होता है इसका, है ना, रिपेयर होता है ना, उसका भी मीनिंग यही होता है। रिपेयर का मीनिंग भी क्या होता है, यही होता है। तो इस प्रकार से ये कुछ वर्ड्स हैं जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आप चलो, ये कुछ वर्ड्स हैं, उन वर्ड्स को भी हम देख लेते हैं। देखिए ब्यूटी का मतलब ग्लैमर होता है, ठीक है ना, ग्लैमर का मतलब जो सुंदर होता है उसको। लेकिन यदि ब्यूटी के साथ S I S add कर दिया जाता है तो यहाँ इसका मीनिंग चेंज होता है और गर्ल्स हो जाता है, नहीं ब्यूटी को प्लूरल नहीं बना सकते हम, ठीक है ना। इसके बाद देखिए रेस्पेक्ट जो वर्ड है ऑलरेडी ऑनर का मीनिंग देता है, बट रेस्पेक्ट्स के साथ यदि हम एस लगाते हैं तो ये कॉम्प्लीमेंट्स का मीनिंग होता है, ठीक है ना। यहाँ पर हम ऑनर के मीनिंग में, ऑनर के सेंस में हम इसके साथ एस या एस यूज नहीं कर सकते। यदि वर्ड की बात करें तो प्रॉमिस करना या कोई है ना कन्वर्सेशन, कोई भी वर्ड है ना उससे रिलेटेड, यदि वर्ड्स की बात करते हैं तो पूरा मैसेज हो जाता है उसका मीनिंग, ठीक है ना। यानी एक शब्द या बहुत सारे शब्द के लिए दो शब्द है तो हम उसको वर्ड्स नहीं बोल सकते, बट यदि मैसेज है तो उसको पूरा वर्ड्स हम बोल सकते हैं। पर्सन सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है। पीपुल जो है इसका प्लूरल है, है ना, वो कह लिया। ए पीपुल की बात आती है तो एक नेशन की बात आती है, है ना। ए पीपुल नहीं बोल सकते हम, क्योंकि पीपुल ऑलरेडी प्लूरल है तो इसके साथ एस ए नहीं लगा सकते। बट यहाँ पर ए आर्टिकल का यूज होता है तो यूज होता है तो इसका मीनिंग चेंज हो जाता है और इसका मीनिंग ए नेशन को सेंस देता है। ए रिटर्न्स की बात, रिटर्न्स, रिटर्न्स की बात करते हैं तो एक रिटर्न तो होता है, आप जानते हो ना, रिटर्न, रिटर्न का मतलब होता है वापस आना, वो तो वर्ब है, ठीक है ना। लेकिन रिटर्न्स लिखा हुआ होता है, इट मीन्स ये टैक्स होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए कस्टम जो कन्वेंशन होता है उसको कस्टम बोलते हैं। कस्टम्स जो होते हैं वो टैक्स होते हैं, आ, मतलब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट्स होते हैं ना, उनके जो कस्टम्स होते हैं उनको मतलब मीनिंग उनका टैक्स होता है। इसके बाद बात की, बात कीजिएगा, यदि क्लोथ जो होता है उसका मतलब मीनिंग होता है, लेकिन क्लोथ के साथ एस ई एस लगा हुआ होता है केवल। देखिए डिफरेंस है यहाँ पर, यहाँ पर ई एस लगा हुआ है, यहाँ पर एस लगा हुआ है। एस लगा हुआ होगा उसको हम सिले हुए जो कपड़े होते हैं उनको क्लॉथ्स बोलते हैं, और सॉरी जो सिले हुए नहीं होते उनको क्लॉथ, क्लॉथ्स ये एस लगा हुआ होता है, और जो बिना सिले हुए होते हैं उनके साथ ये ई एस लगा हुआ होता है। इसके बाद देखिए फोर्स और फोर्सेज में भी हम चेंजेस देखते हैं क्या होता है। फोर्स का मतलब स्ट्रेंथ होता है, बट यदि फोर्सेज इसके साथ एस लगा हुआ तो इसका मीनिंग आर्मी हो जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए गोल्ड मेटल होता है, गोल्ड्स की हम बात करें तो मेडल्स होता है, ठीक है ना, मेडल जो मेडल होता है ना उसको बोलते हैं गोल्ड्स, ठीक है ना। मेडल्स की बात करते हैं। वुड आप जानते हो लकड़ी होता है, लेकिन वुड के साथ एस एस लगा दिया जाता है तो इसका मीनिंग फॉरेस्ट हो जाता है। क्या हो जाता है? फॉरेस्ट हो जाता है। इसी के अकॉर्डिंग एयर एटमोस्फेयर होता है। एयर्स की हम बात करें तो प्राउड बिहेवियर होता है, है ना, प्राउड बिहेवियर को हम एयर्स बोलते हैं। लेटर जो आप जानते हो, एक तो लेटर का मीनिंग क्या होता है, पत्थर होता है, लेकिन लेटर्स का मीनिंग क्या होता है, लर्निंग यानी सीखना। तो इस प्रकार से कुछ मैंने ये जो बताए हैं अनकाउंटेबल नाउन जिनके साथ एस या एस लगाते हैं, इसका जो मीनिंग होता है वो चेंज हो जाता है।
देख लीजिएगा, आपके सामने है, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलो इसके बाद देखते हैं आगे। ये वर्ड्स मैंने लिखा दिए हैं, आप उतारते रहना इनको ना अच्छे से, तब जाके समझ में आएंगे। इनको याद भी करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है ना, बिना याद किए भी इन नहीं कर सकते आप कुछ भी, ध्यान रखना इस चीज़ का। ठीक है, चलो ये हो गया है ना। इसके बाद देखते हैं और कुछ वर्ड्स हैं वो भी हम देख लेते हैं, दो चार वर्ड जो भी हैं इसके बाद के जो वर्ड्स हैं। चलो चलो देखिए, हम बात करें वाटर की, एक वर्ड वाटर है, एक फ्रूट है, है ना, वाटर हो गया, फ्रूट हो गया, इसके अलावा है ना विट हो गया, देखिए विट हो गया, इसके अलावा अब्यूज़ हो गया, है ना, अब्यूज़ हो गया, है ना, और सैंड हो गया, है ना, इसके अलावा मैनर हो गया। मैनर का मतलब तरीका होता है और मैनर्स का मतलब तरीके हो गया। देखिए वाटर का बात, बात करते हैं हम केवल वाटर की, तो ना क्या होता है, वाटर का मतलब आप जानते हो पानी होता है, लेकिन इसके साथ एस ऐड कर दिया जाता है तो इसका मतलब सी हो जाता है, समुद्र हो जाता है इसका मीनिंग। ठीक है, इसके बाद देखिए फ्रूट का मतलब क्या होता है, आप जानते हो फल होता है, बट फ्रूट्स यदि लगा दिया जाता है इसके साथ, है ना, एस I S लगा दिया जाता है, तो यहाँ पर क्या होता है, इसका मतलब रिजल्ट्स हो जाते हैं इसके, है ना, जो रिजल्ट्स होते हैं ना उनको हम फ्रूट्स बोलते हैं। इसके बाद बात करें विट का मतलब वाक पटुता होता है, है ना, और यदि इसके साथ एस I S लगा दिया जाता है तो बुद्धिमता हो जाती है। क्या हो जाती है, बुद्धिमता हो जाती है, है ना। अब्यूज़ का मतलब गाली देना, ठीक है ना, यदि इसके साथ अब्यूजेस लगा दिया जाता है, इसका मतलब एस लगा दिया जाता है तो कुरी कुरीतियाँ हो जाती है, है ना, कुरीतियाँ।
कुरीतियाँ होती है ना, उनको बोलते हैं। सैंड का मतलब वैसे मिट्टी होती है, या सैंड का मतलब मिट्टी होती है, रेत जिसको हम बोलते हैं, लेकिन सैंड्स आ जाता है ना, S A N D S, sands का मतलब रेगिस्तान होता है। क्या होता है? रेगिस्तान होता है। और मैनर का मतलब तरीका होता है, लेकिन मैनर्स लिख दिया जाता है तो क्या होता है? तरीके होते हैं बहुत सारे, ठीक है। तो इस प्रकार के कुछ वर्ड्स मैंने लिखवाए जिनका एस या एस लगाते हैं, इनका मीनिंग चेंज हो जाता है, ये आपके सामने है। इसके बाद देखिएगा दोस्तों, हम आगे देखते हैं, आगे कुछ रूल्स हैं, उन रूल्स को फॉलो करते हैं, है ना, कि कौन से नाउन के साथ एस ई आई एस लगाया जाता है, कौन से क्या है, वो वर्ड्स मैं आपको लिखवाने वाला हूँ, तो वो भी एक बार आप चेक कर लीजिएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। चलो, ये कुछ वर्ड्स मैंने लिखे हैं, इनको हमें समझना है क्या है क्या नहीं है, ठीक है दोस्तों। टाइम की वजह से थोड़ा वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस वजह से मेरे को रोकना पड़ता है और इनको लिखाना पड़ता है। देखिएगा दोस्तों, हम बात कर रहे हैं नाउन, नाउन नंबर्स होते हैं कुछ ऐसे जो सिंगुलर भी होते हैं और प्लूरल भी होते हैं, उनकी हम बात कर रहे हैं कि कौन से सिंगुलर होते हैं, है ना, उनके साथ हम सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे, कौन से प्लूरल होते हैं जिनके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे, क्योंकि हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी इसी के साथ लेके चल रहे हैं। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करते हैं, जो पहला रूल है हमारे ये सामने ये है कि ऐसे नाउन्स जिनके साथ एस ई आई एस लगा होता है और उनके साथ हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। सबसे पहले नेम ऑफ टूल्स, टूल्स का यदि नाम होता है, कोई इंस्ट्रूमेंट्स का नेम होता है, तो वहाँ पर हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का ही यूज़ करेंगे। ये हमारा पहला रूल है, जिसके अंदर जैसे स्पेक्टिकल, स्पेक्टिकल्स हो गया, गूगल्स हो गया, टूल्स है ना, सीजर्स हो गया, प्लकर्स हो गया, टीजर्स हो गया ना, टंग्स हो गया, ये सारी चीज़ें जो जिनके साथ हम क्या करेंगे, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको आगे बढ़ना है। इसके बाद देखिएगा नेम ऑफ एसेसरी, कोई भी एसेसरी है, है ना, जैसे ईयर रिंग्स हो गई, बैंगल्स हो गया, शूज़ हो गया, स्टेला हो गया ना, बिल्लर्स हो गया, स्टडीज़ हो गया ना, स्लीपर्स हो गया, फ्लोटर्स हो गया, all are name of accessories, we will use the plural helping verb. Okay, now next हम बात करते हैं आगे ड्रेस आइटम्स। ड्रेस आइटम्स का मतलब ड्रेस के जो भी, ड्रेस से रिलेटेड जो भी आइटम्स है, जैसे पैंट्स हो गया, पेंटालून्स हो गया, ठीक है ना, जीन्स हो गया, ट्राउजर्स हो गया, लॉन्ग जीन्स हो गया, ठीक है ना, प्लाजोज हो गया, गर्ल्स के लिए लेगिंग हो गया, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें क्या है, है ना, इनके साथ ये, आ, मतलब इनके साथ ऐसी आई एस आता है और ये प्लूरल होती है, तो इसके साथ हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का ही यूज़ करते हैं। जैसे सीजर होती है, सीजर में हम देखा जाए तो उसके अंदर सीजर तो एक होती है, लेकिन उसके अंदर जो टूल्स होते हैं ना वो दो होती है, ठीक है ना, इसका मतलब दोनों मिलकर क्या करती है, कट करती है, तो वहाँ पर हम उसको प्लूरल मानेंगे एक्चुअल में। तो इस वजह से यहाँ पर हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे। नेम ऑफ टूल्स, इंस्ट्रूमेंट्स हो गया, नेम ऑफ एक्सेसरी हो गया, ड्रेस आइटम्स हो गए, उनके साथ हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसके साथ देख लीजिएगा आप, एक बार दोबारा से रिवीजन कर लीजिएगा। नेम ऑफ टूल्स हो गया, जैसे स्पेक्टिकल्स हो गया, ठीक है ना, सीजर्स हो गया, प्लकर्स हो गया, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं टीजर्स हो गया, स्पेक्टिकल्स हो गया, ठीक है ना, गूगल्स हो गया, इनके साथ आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब होगी ना वो कैसी होगी, प्लूरल होगी। कैसी होगी, टोंग्स हो गया, चिमटा जिसको हम बोलते हैं, ठीक है ना, ये टूल्स ही है, ठीक है। तो वहाँ पर हेल्पिंग वर्ब कौन सी होगी, प्लूरल होगी। और इसके अलावा नेक्स्ट जो रूल मैंने बताया आपको वो क्या है, देख लीजिएगा, आपके सामने है, देखो ये रहा, नेम ऑफ एसेसरीज हो गया, ठीक है ना, इनके साथ भी प्लूरल ही होगा, चेक कर लेना आप, शूज़ वगैरह, बैंगल्स वगैरह, है ना, स्लीपर्स, फ्लोटर्स, ठीक है ना। ड्रेस आइटम्स में पैंट्स की बात करें, जीन्स की बात करें, ट्राउज़र की बात करें, लेगी की बात करें, ठीक है ना, प्लाजोज की बात करें, तो ये क्या होगा, गर्ल्स के जो हैं ड्रेस आइटम्स उनके लिए भी प्लूरल ही यूज़ होता है, ठीक है ना। इसके बाद देखिएगा दोस्तों, हमारे सामने इनके अलावा कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, है ना, ऐसा नाउन है जिनके साथ हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं, वो ऐसी आई नज़र आता है उनके, वो प्लूरल होते हैं, इस वजह से उनके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का ही यूज़ किया जाता है। कुछ एक्स्ट्रा लिखा है मैंने यहाँ पर, एम्बर्स हो गया, ठीक है ना, जिसका मीनिंग राख होता है, टाइडिंग्स है ना, समाचार हो गया, है ना, ट्रॉप्स हो गया, थैंक्स हो गया, बिनोकुलर्स हो गया, आर्म्स हो गया, है ना, अमेंड्स हो गया, फैंग्स हो गया, फैंग्स जानते हो, है ना, फैंग्स। इसके अलावा गैलोज, गैलोज का मतलब फांसी का फंदा होता है, ठीक है ना। इसके बाद देखिए फायर वर्क्स, लॉजिंग्स, रिमेंस, सेविंग्स, है ना, पर्टिकुलर्स, है ना, कंटेंट्स, ऑस्पिशियस, कॉन्ग्रेचुलेशंस, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनके साथ हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है इनका। इसके अलावा फैंग्स का मतलब डंक होता है, फैंग्स का मतलब क्या होता है, डंक्स होता है, ठीक है ना। टैक्टिस, टैक्टिस हो गया, है ना, प्रोसेस हो गया, है ना, रिगार्ड्स हो गया, रिगार्ड्स हो गया, है ना, टैक्टिस हो गया, है ना, टैक्टिस हो गया, ठीक है ना। इसके अलावा प्रोसीज हो गया, प्रोसीज है ना। तो ये सारे वर्ड्स हैं जिनके साथ हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं, तो इनको आपको ध्यान में रखना है, तब जाके आपके क्लियर हो पाएगा। और यहाँ से एक दो क्वेश्चन पूछते रहता है, ठीक है ना, बार बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, है ना, फिर वो क्या करते हैं, सिंगुलर कर देते हैं उसको, ठीक है ना। जैसे मान लो सीजर लिखा हुआ, सीजर आपको लगता है कि सिंगुलर है, बट सीजर्स ही लिखा जाता है, ठीक है ना। तो सीजर्स के लिए हम क्या करेंगे, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे। इसके साथ नेक्स्ट जो रूल है वो देख लेते हैं एक बार। चलो कर दूँ साहब, इसको लिख लेना आप, स्क्रीनशॉट ले लेना या लिख लेना। आगे देखो, चलो नेक्स्ट चेक करते हैं। अब देखिए किसी नाउन के साथ यदि एस ई आई एस लगा होता है, रूल नंबर थर्ड जो भी है, फोर्थ है, किसी नाउन के साथ एस ई आई एस लगा होता है और फिर भी उसके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं। कौन सी यूज़ करते हैं, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं। जिस किसी नाउन के साथ एस ई आई एस लगा होता है फिर भी उसके साथ हम सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं, तो वो हम देख लेते हैं, ठीक है ना। अब वो कौन कौन से होते हैं देखिएगा, नेम ऑफ बुक्स, नेम ऑफ बुक्स हो गया, ठीक है ना, डिजीज़ हो गया, ठीक है ना, ऑर्गेनाइजेशंस, नेम ऑफ बुक्स है ना, डिजीज़ हो गया, ऑर्गेनाइजेशंस हो गया, इसके अलावा स्पोर्ट्स हो गया, ठीक है ना, इसके अलावा सब्जेक्ट हो गया, कोई भी सब्जेक्ट्स है ना। अब इनके नाम के साथ एस या एस लगा होता है, लेकिन हम उनको सिंगुलर, उनके साथ जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो सिंगुलर होती है। क्या होती है? सिंगुलर होती है। ध्यान रखना इस चीज़ का। जैसे हो गया, अब हम देखते हैं, सबसे पहले हम बुक्स का नाम लेते हैं। तो देखिए बुक्स के अंदर जैसे मान लो कोई भी बुक हो गई, ठीक है ना, जिसके साथ एस एस लगा हुआ है, ठीक है ना, वो क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, बुक्स के नेम हो गया, ठीक है ना। इसके अलावा देखिए डिजीज़ का हो गया, जैसे मम्प्स हो गया, है ना, और मम्प्स हो गया, है ना। इसके अलावा और भी बहुत सारी बीमारी ऐसी हैं, ठीक है, रिकेट्स हो गया, रिकेट्स हो गया, रिकेट्स हो गया ना, मिजल्स हो गया, रिकेट्स हो गया, ये कुछ बीमारियां हैं, इन बीमारियों के लिए, है ना, और सेल्स हो गया, ठीक है। इसके बाद ऑर्गेनाइजेशंस के नेम हो गए, स्पोर्ट्स का नेम हो गए, ठीक है ना, सब्जेक्ट जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, है ना, है ना, ये इनके लिए भी हम यूज़ नहीं करेंगे। इनिंग हो गया, पॉलिटिक हो गया, ऑर्गेनाइजेशंस जैसे पॉलिटिक्स हो गया ना, पॉलिटिक्स हो गया, उनके लिए भी हम क्या करेंगे, यूज़ नहीं करेंगे, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का ही यूज़ करेंगे, ठीक है। क्रिकेट्स हो गया, ध्यान रखना इस चीज़ का, सिविक्स हो गया, ये मैं कुछ वर्ड्स नीचे लिख देता हूँ, जैसे एग्जांपल लिखा मैंने, no news is good news, no news is good news. अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है no news is good news, यहाँ पर देखिए इज आया, इट मीन्स क्यों आया, न्यूज़ लिखा हुआ, बल्कि न्यूज़ तो हमें, हमें लगता है कि प्लूरल है, बट इसके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ हम करेंगे, ठीक है, ध्यान रखना इसका। इसके बाद देखिएगा कुछ बुक्स के नेम हो गए, कभी-कभी है ना बुक्स के नेम होते हैं, उनके लिए भी हम क्या करते हैं, है ना, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। डिजीज़ हो गया, ठीक है ना, ऑर्गेनाइजेशंस हो गई, स्पोर्ट्स के नेम हो गए, ठीक है ना, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का ही यूज़ करेंगे, ध्यान रखना। चलो इसके बाद देखते हैं कुछ एक्स्ट्रा, जैसे वो बुक है ना, गुलिवर्स ऐसा कुछ है, गुलिवर्स ऑफ अमेरिकन ऐसा कुछ है, ठीक है ना। वो बुक भी ध्यान रखना है। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा है ना, एक्स्ट्रा वर्ड्स हैं, उनको भी हम चेक कर लेते हैं एक बार। एक्स्ट्रा वर्ड्स कौन-कौन से हैं देख लीजिएगा एक बार, जो है ना, जो जिनके साथ, अ, मतलब दिखते सिंगुलर की जैसे हैं लेकिन उनके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब ही यूज़ होती है, है ना। दिखते सिंगुलर की जैसे हैं लेकिन उनके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब ही यूज़ होती है, वो हम चेक कर लेते हैं एक बार, वो कौन-कौन से है, इनके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब ही यूज़ होती है, ठीक है ना। देखिएगा, cattle, cavalry, infantry, police, people, public, है ना, पीपुल, पब्लिक, चिल्ड्रन, चिल्ड्रन हो गया, ठीक है ना। इसके अलावा जेंट्री, ठीक है ना। ये कुछ वर्ड्स हैं जिनके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। वर्मिन हो गया, क्लर्जी हो गया, ये सारे वर्ड्स हैं जिनके साथ दिखते सिंगुलर हैं लेकिन इनके साथ आने वाली जो मैन वर्ब या जो हेल्पिंग वर्ब है वो प्लूरल आती है हमेशा। कैसी आती है? प्लूरल आती है। कैसी आती है? प्लूरल आती है, ध्यान रखना इस चीज़ का। इसके बाद देखिएगा, है ना, पोल्ट्री हो ही गया, पिजेंट्री, इन्फेंट्री, पिजेंट्री हो गया, पोल्ट्री, ठीक है ना। ये क्या है? ऐसे वर्ड्स हैं जिनके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो देखिए, अ, पोल्ट्री का मतलब होता है मुर्गी पालन, पोल्ट्री का मतलब क्या होता है? मुर्गी पालन होता है। और जेंट्री का मतलब कुलीन वर्ग होता है, जेंट्री का मतलब कुलीन वर्ग होता है। पिजेंट्री का मतलब कृषि से रिलेटेड होता है, ठीक है ना। देखिए कैटल, अब यहाँ पर बताइए इज आएगा या आर आएगा, ऑप्शन आपके सामने है, इज आएगा या आर आएगा, है ना। Cattle blank place, cattle blank place, इसके बाद लिखा हुआ है रनिंग इन द फील्ड। अब इज या आर में से बताइए क्या होगा, ठीक है, अब पता होना चाहिए आपको कि यहाँ पर लिखा गया है कैटल, और कैटल के लिए प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज़ हम करते हैं, क्योंकि मैंने बता दिया आपको कि प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का ही इसके साथ यूज़ होगा। तो यहाँ पर देख लीजिएगा दोस्तों, प्लूरल आएगा, cattle are grazing running in the field, है ना। ये वर्ड्स देख लेना, कैटल है ना, कैवलरी हो गया, इन्फेंट्री हो गया, पुलिस हो गया, पीपुल हो गया, पब्लिक हो गया, चिल्ड्रन हो गया, जेंट्री हो गया, वर्मिन हो गया, ठीक है ना, क्लर्जी हो गया। ये वर्ड ऐसे हैं, दिखते सिंगुलर हैं, लेकिन इनके साथ आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब है ना, वो क्या आएगी, प्लूरल आएगी। चलो हाँ, देख लेना। इसके बाद देखिएगा आगे, आगे हम देखते हैं, ये लगभग लगभग लास्ट पॉइंट आ गया इसका, फिर आगे हम चेक करेंगे क्या है क्या नहीं है। चलो देखिएगा, यहाँ आगे हम बात करते हैं रूल नंबर नेक्स्ट की। देखिएगा यहाँ पर एक स्पेशल रूल मैं आपके लिए लेके आया हूँ कि कुछ ऐसे सफिक्सेज होते हैं जिनके साथ लास्ट में लगा होता है, जैसे आर वाई हो गया, एन टी हो गया, I N G हो गया, टी एच हो गया, नेस हो गया, जी ई हो गया, ऐसे कुछ लास्ट में यदि लगा हुआ होता है, ठीक है ना, तो वहाँ पर हम सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा होते हैं, वो एक्स्ट्रा भी मैंने लिखवा दिया आपको कि कुछ एक्स्ट्रा वर्ड्स होते हैं जो इन, जो ये रूल फॉलो नहीं होता है, तो उनके साथ भी हम सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। फटाफट लिख लेना आप। एक्स्ट्रा की मैं बात करूँ तो देखिए फर्नीचर वर्ड ऐसा है जिसके साथ एस या ई एस नहीं लगा सकते हैं, यानी अपने आप में इसके साथ आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब है वो सिंगुलर होगी। एडवाइस के साथ भी ऐसा ही होता है, इन्फॉर्मेशन के साथ भी जस्ट ऐसा ही होता है, हेयर के साथ भी सिंगुलर, ब्रेड के साथ भी, एविडेंस के साथ भी और फ्यूल के साथ भी सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज होगा, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों, मैंने आप, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये जो वर्ड्स हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं, ऐसे वर्ड्स ध्यान रखना, 101% यहाँ से पूछा जाएगा। तो ये वर्ड्स है ना, ये वर्ड्स यदि आपको नजर आते हैं इट मीन्स वो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लेगा, ठीक है। इसके बाद बात कीजिए, जैसे आर वाई लास्ट में ज्वेलरी हो गया, पोइट्री हो गया, इमेजिनरी हो गया, सीनरी हो गया, क्रॉकरी हो गया, ठीक है ना। ये वर्ड ऐसे हैं जिनके साथ, अ, मतलब सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आएगी। इक्विपमेंट हो गया, इंजॉयमेंट हो गया, मैरी, अ, मैरिनेंट हो गया, ठीक है ना। I, I N G, I N G क्या होता है, जेरंड होता है, यानी किसी वर्ब के साथ यदि, यदि वर्ब के साथ I N G लगा हुआ होता है इट मीन्स वो जेरंड है। अब जेरंड है तो वो हमेशा ध्यान रखना नाउन हो, नाउन का काम कर रहा है। अब ये नाउन है तो हमेशा इसके साथ आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब होगी वो सिंगुलर होगी। Parking, drinking, thinking, thinking, smoking, ये मैंने बता दिया है। हेल्थ, वेल्थ, लेंथ है ना, इनके साथ भी सिंगुलर होगा। काइंडनेस, पुअरनेस, बिजनेस, ठीक है ना, इनके साथ भी नेस आता है लास्ट में, तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब कर लेगा। जी ई आता है या जी आता है, ठीक है ना। नॉलेज हो गया, पोस्टेज हो गया, वेस्टेज हो गया, है ना, ब्रेकेज हो गया, लगे, बैगेज हो गया, लगेज हो गया, ये सारे वर्ड्स ऐसे हैं जिनके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज होता है। तो हमें ध्यान में रखना है कि कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जिनके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ होता है। आपके सामने है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप या देख लीजिएगा, इनको लिख लीजिएगा अपने कॉपी के अंदर, नोटबुक के अंदर। स्टेशनरी वर्ड भी ऐसा वर्ड है जिनके साथ सिंगुलर वर्ब आता है, ठीक है ना। अब मैंने आपको बता दिया सब कुछ नाउन से रिलेटेड, ये सारे वर्ड्स थे। नाउन की वोकेबलरी मैंने बताई है आपको कि कौन सी वोकेबलरी का मतलब कहाँ पर कैसा कैसा यूज़ होता है, उसका किसके साथ क्या हेल्पिंग वर्ब यूज़ होती है, सिंगुलर होती है या प्लूरल होती है, ये सारा कुछ आपके सामने है, देख लीजिएगा आप, ठीक है। चलो साफ कर देता हूँ इसको। ना आपने देखा होगा नॉलेज इज आता है ना, फर्नीचर इज है ना, हेयर is, jewellery is, ठीक है ना, यानी इनके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब होती है, प्लूरल नहीं होता है। थिंकिंग इज गुड प्रोसेस, ठीक है ना, ये भी क्या है, सिंगुलर ही है ना। Drinking, drinking, parking is not allowed here, ठीक है ना, ये सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब भी होती है। लेंथ वेल्थ है ना, लगेज ब्रेगेज, ठीक है ना, नॉलेज, ये सारे सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब्स लेता है ना, सिंगुलर वर्ब या सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लेता है, तो इनका हमें ध्यान में रखना है। इस प्रकार से हमने नाउन की वोकेब कर ली है ना। इसके अलावा एक पार्ट और रह गया, वो पार्ट हम देख लेते हैं क्या है। हाँ, ऐसी है, कुछ सुपरफ्लोज एक्सप्रेशंस है, कुछ सुपरफ्लोज एक्सप्रेशंस हैं, यानी हम कहाँ पर किसका यूज़ करते हैं नहीं करते हैं, वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, देख लीजिएगा। सुपरफ्लोज एक्सप्रेशंस की बात करें हम तो देखिएगा दोस्तों, बहुत सारे ब-, बच्चे ऐसे होते हैं जो आंटी वर्ड यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? आंटी वर्ड यूज़ करते हैं। इसके अलावा है ना, कॉपी जो होता है ना, कॉपी जो हम यूज़ करते हैं लिखने के लिए, वो कॉपी यूज़ करते हैं, ठीक है। इसके अलावा मैं बात करूँ, हाफ पैंट्स यूज़ करते हैं, है ना। इसके अलावा ये जो वर्ड्स हैं, देखिए आंटी वर्ड है, बिल्कुल इस बोलना बिल्कुल गलत है इसको, ठीक है ना। कॉपी वर्ड बोलना गलत है। इसके साथ हम नोटबुक यूज़ कर सकते हैं कॉपी के लिए, है ना, बल्कि कॉपी नहीं बोलेंगे, नोटबुक बोलेंगे। हाफ पैंट्स की जगह हम शॉर्ट, है ना, शॉर्ट्स बोल सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखना, हाफ पैंट नहीं बोलेंगे, शॉर्ट्स बोलेंगे। ये भी गलत है ग्रामेटिकली, आंटी भी गलत है, केवल आंटी बोल सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पर इस प्रकार से सुपरफ्लोज हैं कुछ, यानी जिनका यूज़, अ, मतलब, अ, हमारे, अ, ग्रामर के अकॉर्डिंग वो रॉन्ग है, बट उनका यूज़ किया जाता है, तो वो सुपरफ्लोज एक्सप्रेशंस में आता है। किसमें आता है? सुपरफ्लोज एक्सप्रेशंस में आता है। इस प्रकार के बहुत सारे वर्ड्स हैं जिन वर्ड्स की हम बात करेंगे कि कौन से कहाँ पर यूज़ होता है या क्या होता है क्या नहीं होता है, वो मैं आपके सामने लिखवा रहा हूँ, आप लिखेंगे, है ना, देख लीजिएगा एक बार।
देखो। सुपरफ्लॉस एक एक्सप्रेशंस, यानी ऐसे नाउन्स जिनका यूज़ नहीं होता है लेकिन फिर भी उनका करते हैं, वो गलत है, ठीक है ना। पहला हुआ रेस्पेक्टेड सर, है ना। दूसरा हम बात करें यूजुअल कस्टम, इसके बाद बात करें कजिन सिस्टर या ब्रदर, है ना। इसके बाद बात करें फाइनल कंक्लूजन, ठीक है। इसके बाद बात करें अनएक्सपेक्टेड, अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज, फ्री गिफ्ट, है ना, फ्री गिफ्ट। इसके बाद हम बात करें आगे अनइंटेंशनल मिस्टेक, अनइंटेंशनल मिस्टेक। आगे हम बात करें रिपीटेडली, रिपीटेडली सेम, रिटर्न बैक, ये वर्ड है ना। इनके साथ साथ और बहुत सारे वर्ड्स हैं, इनको देख लीजिएगा आप एक बार, सब कुछ दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। बैलेंस डाइट, बैलेंस डाइट, ठीक है ना। इसके अलावा बैलेंस डाइट के साथ हम बात करें, हाँ, पास्ट हिस्ट्री, ये कुछ वर्ड्स है ना, इन वर्ड्स के साथ हम क्या नहीं करते, ठीक है ना। मैं बता दूंगा अभी कौन सा वर्ड कहाँ पर यूज़ होगा, ठीक है ना, वो मैं आपके सामने र-, लिख रहा हूँ, आप समझना एक बार कि क्या लिख रहा हूँ मैं।
बैड ड्रीम, है ना, बैड ड्रीम हो गया। इसके अलावा गुड नेम, है ना, गुड नेम हो गया। प्राउडी, ये कुछ वर्ड्स हैं जिनको हमें ध्यान में रखना है। तो देखिएगा, अब बात करें तो देखिए रेस्पेक्टेड सर, रेस्पेक्टेड वर्ड अपने आप को रेस्पेक्टेड होता है तो सर लगाने की ज़रूरत नहीं है। यूजुअल जो होते हैं, ठीक है ना, कस्टम्स जो यूजुअल नहीं होते हैं, ठीक है ना, कस्टम्स जो होते हैं ना वो यूजुअल नहीं होते, मतलब बिल्कुल सेम होते हैं, तो इनको लिखना यूजुअल लिखना, ठीक है, ध्यान रखना। कजिन सिस्टर, कजिन होता है, सिस्टर ब्रदर लगाने की ज़रूरत नहीं है। फाइनल जो होता है वो अपने आप में कंक्लूजन होता है। फाइनल जो होता है ना वो अपने आप में कंक्लूजन होता है। फाइनल जो होता है वो अपने आप में क्या होता है, कंक्लूजन होता है। तो फाइनल के साथ हम यदि ये लगाते हैं तो ये कंक्लूजन, मतलब कंक्लूजन अपने आप में वो सही है। अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज, जो सरप्राइज होता है वो अनएक्सपेक्टेड ही होता है, ठीक है ना। इन दोनों में से एक गिफ्ट जो होता है वो फ्री होता है, तो फ्री लगाने की आवश्यकता नहीं है। अनइंटेंशनल मिस्टेक, कभी भी हम गलती करते हैं तो अनइंटेंशनली होती है, कोई जानबूझ के गलती नहीं करता, ठीक है ना। रिपीटेडली सेम, जो रिपीट होता है वो सेम ही होता है। रिटर्न बैक, बैक का मतलब भी एक ही होता है और रिटर्न का मतलब भी यही होता है। डाइट जो होती है, है ना, डाइट जो मीनिंग है वो बैलेंस अपने आप में होती है, ठीक है ना। पास्ट जो होता है वो हिस्ट्री होती है, ठीक है ना। तो इन दोनों में से लिखना। बैड ड्रीम जो होता है, बैड ड्रीम लिखना गलत है, इसको हम नाइटमेयर लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? नाइटमेयर लिख सकते हैं। गुड नेम, हमेशा नेम होता है वो गुड ही होता है, तो गुड नेम बोलने की जरूरत नहीं है। प्राउडी के लिए हम प्राउड वर्ड यूज़ कर सकते हैं, प्राउडी के लिए हम प्राउड वर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों जो भी इसका पार्ट रह गया वो हम नेक्स्ट क्लास में लेके आएंगे, है ना। और आज के लिए इतना ही काफ़ी है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्लास समझ में आई होगी, और है ना आगे भी आप अपने जो दोस्त हैं उनको शेयर करेंगे, है ना, अपने फ्रेंड्स को बताएंगे, है ना। और उम्मीद करता हूँ कोई भी कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं। धन्यवाद, thank you.